Hello students, welcome to my YouTube channel. So बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे ABCD और उसमें कलर्स को कैसे फील करते हैं वो देखेंगे। तो आइए हम लोग पहले देखते हैं colours name. Black colour, blue colour, parrot colour, green colour, red colour और ये है हमारा ऑरेंज कलर। तो आइए हम लोग ABCD में कलर्स को फील करते हैं। पहले क्या आता है? पहले आता है ए। तो ए में हम लोग कौन सा कलर फील करेंगे? ऑरेंज कलर। ए मीन्स होता है एंट, एंट मीन्स होती है चींटी। ए के बाद आता है बी और ये है येलो कलर। बी मीन्स होता है बॉल, बॉल मीन्स होती है गेंद। बी के बाद आता है सी और ये है रेड कलर। सी मीन्स होती है कैट, कैट मीन्स होती है बिल्ली। सी के बाद आता है डी। तो हम लोग डी में कौन सा कलर फील करेंगे? डी में हम लोग करेंगे ऑरेंज कलर। डी मीन्स होता है डॉग, डॉग मीन्स होता है कुत्ता। डी के बाद क्या आता है? डी के बाद आता है ई और ये है ग्रीन कलर। ई मीन्स होता है ईग, ईग मीन्स होता है अंडा। ई के बाद आता है एफ और ये है रेड कलर। एफ मीन्स होता है फिश, फिश मीन्स होती है मछली। एफ के बाद आता है जी और ये है पैरेट कलर। जी मीन्स होता है ग्रेप्स, ग्रेप्स मीन्स होता है अंगूर। जी के बाद आता है एच और ये है ब्लू कलर। एच मीन्स होता है हॉर्स, हॉर्स मीन्स होता है घोड़ा। एच के बाद आता है आई और ये है ब्लू कलर। आई मीन्स होता है इंडिया, इंडिया मीन्स होता है भारत। आई के बाद आता है जे और ये है ग्रीन कलर। जे मीन्स होता है जग। जे के बाद क्या आता है? जे के बाद आता है के और ये है ब्लैक कलर। के मीन्स होता है काइट, काइट मीन्स होती है पतंग। के के बाद आता है एल और ये है येलो कलर। एल मीन्स होता है लॉयन, लॉयन मीन्स होता है शेर। एल के बाद आता है एम।
एम मीन्स होता है मून, मून मीन्स होता है चंद्रमा। एम के बाद आता है एन और ये है ऑरेंज कलर। एन मीन्स होता है नोज, नोज मीन्स होती है नाक। एन के बाद आता है ओ। ओ मीन्स होता है आउल, आउल मीन्स होता है उल्लू। ओ के बाद आता है पी और ये है रेड कलर। पी मीन्स होता है पीकॉक, पीकॉक मीन्स होता है मोर। पी के बाद आता है क्यू, तो क्यू में हम लोग कौन सा कलर फिल करेंगे? Green colour. क्यू मीन्स होता है क्वेरल, क्वेरल मीन्स होता है गिलहरी। क्यू के बाद आता है आर और ये है ब्लू कलर। आर मीन्स होता है रोज, रोज मीन्स होता है गुलाब। तो बच्चों आप लोग भी ऐसे ही पढ़िए और आगे बढ़िए। ओके बच्चों, बाय बाय, थैंक यू।